Hello friends, welcome back to my medicine world channel. दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ vehicle XT tablet के बारे में। ये टैबलेट कौन कौन बीमारी में इसे आप यूज कर सकते हैं, इसके बारे में पूरे आपको जानकारी दूंगा। वीडियो के अंत तक जरूर देखें ताकि आपको सही जानकारी मिल सके। बात करते हैं दोस्तों इसका कंपनी के बारे में। इसको जो प्रोडक्शन करती है एलम्बिक फार्मास्यूटिकल इसको प्रोडक्शन करती है, जो कि एक इंडिया की बेहतरीन कंपनी है। अगर प्राइस की बात करें टू नाइन्टी नाइन इसका जो प्राइस रखा गया है, जो कि आपको किसी भी medicine स्टोर या ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों एक टैबलेट के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, जैसे कि vehicle XT tablet खाने के साथ या बिना खाने खाए भी ली जा सकती है। इसे डॉक्टर द्वारा सलाह दी गई खुराक और अवधि में ले। इससे अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए हर दिन इसे नियमित रूप से लेना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों इसे डॉक्टर द्वारा बताई गई मात्रा से अधिक या उसी से अधिक समय के लिए ना ले, क्योंकि ऐसा करने से हानिकारक असर हो सकते हैं। यह आमतौर पर सुरक्षित दवा है और इसका साइड इफेक्ट्स बहुत कम या नहीं देखने को मिलती है। हालांकि कुछ लोगों के जो इस दवा को लेने से जैसे कि मुंह में सूखापन, जी मिचलाना, पेट दर्द, कब्ज और सिर दर्द की जो समस्या देखने को मिलती है। अब बात करते हैं दोस्तों ये टैबलेट के लाभ के बारे में, जैसे कि कौन-कौन बीमारी में इसे हम यूज कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों इसका कंपोजिशन की बात करें, जैसे कि इसमें calcium, vitamin D three, methylcobalamin, L methyl pyridoxal five phosphate इसमें जो ऐड की गई है। अब बात करते हैं दोस्तों इसका लाभ के बारे में, कौन-कौन बीमारी में इसे हम यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमारा शरीर में Calcium की कमी हो, इस परिस्थिति में डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। Calcium की कमी के कारण जो शरीर कमजोर लगना, हड्डी कमजोर होना जैसी समस्या देखने को मिलती है और हड्डी संरचना में जो बाधा प्राप्त होती है, इस परिस्थिति में डॉक्टर इसे प्रेस्क्राइब करते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसका और लाभ की बात करें, जैसे कि गर्भवती महिला में ये जो टैबलेट को डॉक्टर प्रेस्क्राइब करते हैं, जिससे जो बच्चे होते हैं उसका जो शरीर में संरचना जैसे कि बोन डेवलपमेंट, हेल्थ डेवलपमेंट में जो Calcium की कमी रहती है इसको पूरा करते हैं। इसके अलावा आपका शरीर में जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस जैसे हड्डियों विकारों के जोखिम को कम करता है। नसों, कोशिकाओं, मांसपेशियां और दिल की सामान्य कामकाज के लिए Calcium भी आवश्यकता होती है। इस कॉम्बिनेशन में अन्य विटामिन और मिनरल होते हैं जो इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने, शरीर को मेटाबॉलिज्म के सुधारने और नर्व्स सिस्टम को सही से काम करने में मदद करता है। Vehycal XT tablet लेने से सामान्य स्वास्थ्य से सुधार होता है और जीवन की गुणवत्ता में वृद्धि होती है।
दोस्तों, इसको जो टैबलेट लेने से पहले तो अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि हर रोगी का इलाज अलग अलग होती है, इसलिए मेरी सलाह से अपने ज़रूर डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों इसका साइड इफेक्ट्स के बारे में। ये जो टैबलेट के लेने में जो क्या क्या आपको साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकती है। जैसे कि दोस्तों इसे अठारह साल से ऊपर एज होने पे ये जो टैबलेट आप ले सकते हैं। इसका जो साइड इफेक्ट्स की बात करें, जैसे कि आपको जी मिचलन जैसी समस्या देखने को मिलती है और वोमिटिंग हो सकती है, आपको कभी-कभी वोमिटिंग भी देखने को मिलती है, दस्त की जो समस्या आपको देखने को मिल सकती है। इसके अलावा दोस्तों जो स्किन रैशेस की समस्या आपको देखने को मिल सकती है। दोस्तों, अगर इस तरह की आपको कोई सिम्टम्स देखने को मिलती है तो ये टैबलेट को लेने से जो बंद करें, क्योंकि इसका जो साइड इफ़ेक्ट्स आपको आगे जाके बहुत जो परेशानी देखने को मिलती है। दोस्तों, ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरा जो बेल आइकन को प्रेस करें। तब तक के लिए फिर एक नए वीडियो मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।